This video is brought to you by 5paisa.com. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं बिज़ तक। मैं हूं आपके साथ रोहित कौशिक। शेयर बाजार में पैसा कमाना है तो लंबी अवधि के लिए अच्छी कंपनियों में निवेश करते रहें। बाजार से पैसा बनाने का यही एक सटीक फॉर्मूला है। माइंडट्री, इन्फोसिस और विप्रो के अच्छे नतीजों के बाद माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में IT कंपनियों में अच्छा पैसा बन सकता है। आज हम एक ऐसी ही IT company के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने पिछले एक साल में निवेशकों को शानदार रिटर्न दिया है। वो है Bengaluru based software company Subex. Subex ने एक साल में निवेशकों को सात सौ अड़सठ फीसदी का रिटर्न दिया है। आज सबएक्स के शेयर का भाव अड़सठ रुपए सत्तर पैसे है, जबकि सत्रह जुलाई 2020 को सबएक्स के शेयर का भाव सात रुपए इक्यानवे पैसे था। ये शेयर इस साल का मल्टी बैगर स्टॉक साबित हुआ है। वैसे भी इस साल लार्ज कैप के मुकाबले निवेशकों का स्मॉल कैप और मिड कैप में मोटा पैसा बना है। इन शेयरों की पिछले साल कोरोना की शुरुआत में तगड़ी पिटाई हुई थी, लेकिन अब यही शेयर निवेशकों को फायदा दे रहे हैं। सबएक्स ने एक साल में सात सौ अड़सठ फीसदी का रिटर्न दिया है। इस साल जनवरी से अब तक एक सौ अड़तीस फीसदी का रिटर्न दिया गया है। सबएक्स ने छह महीने में एक सौ साठ फीसदी और पिछले एक महीने में करीब बीस फीसदी का मुनाफा निवेशकों को कराया है। यानी सबएक्स ने निवेशकों को मोटी कमाई कराई है। सबएक्स के फाइनेंशियल भी काफी मजबूत हैं। कंपनी का मुनाफा भी तेजी से बढ़ा है। मार्च तिमाही में कंपनी को पंद्रह करोड़ साठ लाख रुपए का मुनाफा हुआ था, जबकि दिसंबर तिमाही में आठ करोड़ सत्तर लाख का प्रॉफिट हुआ। यानी तिमाही आधार पर मुनाफा करीब अस्सी फीसदी बढ़ा। यानी अगर देखा जाए तो आज से एक साल पहले किसी निवेशक ने सबएक्स में एक लाख रुपए डाले तो वो आज सात लाख अड़सठ हजार रुपए हो जाते। वहीं छह महीने पहले अगर एक लाख रुपए डाले होते तो एक लाख साठ हजार रुपए होते। यानी सबएक्स का शेयर निवेशकों के लिए जेब भरने वाला साबित हुआ। आज शेयर बाजार में तीन दिन की तेजी पे ब्रेक लग गया। ऊंचे स्तरों से हुई बिकवाली से आज सेंसेक्स उन्नीस अंक गिरकर तिरपन हजार एक सौ चालीस पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी एक अंक गिरकर पंद्रह हजार नौ सौ तेईस पर क्लोज हुआ। निफ्टी बैंक में डेढ़ सौ अंक से ज्यादा की गिरावट दर्ज की गई। निफ्टी के पचास में से छब्बीस शेयरों में गिरावट रही। सेंसेक्स के तीस में से सत्रह शेयरों में गिरावट देखने को मिली। आज फार्मा और मेटल शेयरों में अच्छी खरीदारी देखी गई। फार्मा इंडेक्स रिकॉर्ड ऊंचाई पर बंद हुआ तो वहीं रियलिटी, टेलीकॉम और एनर्जी शेयरों में भी खरीदारी रही। इसके साथ ही इंफ्रा और ब्रोकर्स शेयरों में भी तेजी रही। आज सबसे ज्यादा बढ़ने वाले शेयरों में Divi's lab, Bharti Airtel, UltraTech cement, Tata steel और पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन शामिल रहे। वहीं गिरने वाले शेयरों में HCL tech, Eicher motor, Bajaj Finserv, Adani ports और इन्फोसिस शामिल रहे। अभी बाजार ऊपरी स्तर पर टिक पाने में नाकाम साबित हो रहा है। माना जा रहा है कि अगले हफ्ते के शुरुआती दिनों में निफ्टी पंद्रह हजार सात सौ और सोलह हजार के अंकों के दायरों में रह सकता है। अगर इंडेक्स सोलह हजार के लेवल को पार कर जाता है तो इसके सामने सोलह हजार दो सौ का टारगेट होगा। इस हफ्ते की तरह अगले हफ्ते भी छोटे और मझोले शेयरों में खरीदारी देखने को मिल सकती है, इसलिए निवेशक इन्हीं शेयरों पर फोकस रखें।
बिजनेस और बाजार से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए बिज़ तक। नमस्कार।